नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas, चैनल है sanskrit sahitya evam sanskriti, हितोपदेश चल रहा है। दमनक और करटक जो मंत्री पुत्र हैं, दो शियार हैं, वो देख रहे हैं कि उनका स्वामी सिंह किस प्रकार से पानी पीने गया था, बिना पानी पिए ही वापस आकर के बैठ गया है। बड़ा व्यग्र दिख रहा है, चिंतित दिख रहा है। सिंह जैसा सिंह बिना पानी पिए वापस आ जाए तो विचारणीय विषय तो है ही। अब ऐसे में ये दोनों एक दूसरे के साथ चर्चा कर रहे हैं कि हम क्या कर सकते हैं। तो एक का कहना यह है कि हमें थोड़ा देखना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ है, दूसरा कहता है कि नहीं, ये हमारा काम नहीं है। और इस संदर्भ में हमने दो तीन कथाएँ सुनी। चलिए आगे चलते हैं। पश्य पशूनाम अन्वेषण मेवास्मिन योगा। देखो, हमारा काम है स्वामी के लिए पशुओं को ढूंढना, उनको ये बताना कि फलानी जगह पे शिकार आपके लिए तैयार है, वहाँ जाकर के आप शिकार कर सकते हैं। इसके अलावा और चर्चा हमको नहीं करनी चाहिए। दूसरी चर्चा करने से जो गधे की दशा हुई, ऐसी दशा हमारी हो सकती है, वो हमारा काम नहीं है। थोड़ी देर विचार करके किस त्वद्य तया चर्चया न प्रयोजनम। ठीक है, ये हमारा काम नहीं है, ये हम मान लेते हैं, लेकिन जिस प्रकार की स्वामी की स्थिति है उस प्रकार की स्थिति के कारण क्या हमें थोड़ा सा भी इस बात का विचार नहीं करना चाहिए? यत आवयोर्भक्षित शेषाहारा प्रचुरोस्ति। तो कहता कि अरे यार जाने दो ना, क्यों सिरदर्दी कर रहे हो? इससे पहले स्वामी ने जो शिकार किया था उसमें से अब स्वामी तो वो खाने वाले नहीं है, और हम लोग खा पाए इतना प्रचुर आहार उसमें बचा पड़ा हुआ है, तो हमारे लिए तो पर्याप्त भोजन है। अब स्वामी खाएँ पिए ना खाएँ पिए, हमारे लिए भी पर्याप्त है ना, तो क्यों इतनी सिरदर्दी करते हो? तब दमनक सकोपमाह, बड़े क्रोध के साथ दमनक कहता है, कथम आहारार्थी भवान केवलम राजानम सेवते। तो क्या आप सिर्फ भोजन के लिए राजा की सेवा करते हैं? राजा की क्या स्थिति है, राजा परेशान है, सुखी है, ये, ये कोई लेना देना ही नहीं है हमें। हम खाली भोजन के लिए उनकी सेवा करते हैं क्या?
एतद अयुक्तम उक्तम त्वया। हे करटक, ये बात जो तुमने कही है, ये बिल्कुल गलत बात है। दमनक का कहना यह है कि हमें राजा का ध्यान रखना चाहिए और करटक का कहना यह है कि जो गधे की दशा हुई वो हमारी होगी। अब दमनक फिर भी जब फोर्स देता है तो करटक कहता है कि देखो भाई, हमारे भोजन की पर्याप्त व्यवस्था भी मौजूद है। राजा ने पिछली बार शिकार करके जो छोड़ दिया है अपने खाने के बाद, हमारे लिए वो पर्याप्त है। तो हम अभी काहे के लिए सिरदर्दी में पड़े? तब दमनक कहता है कि ये तो गलत बात है। भाई, राजा के साथ मित्रता सिर्फ़ हमारा पेट भर जाए इसलिए नहीं की जाती है। सुहृदाम उपकार कारणात्, द्विषिताम अपि अपकार कारणात्, नृप संश्रय इष्यते बुधई जठरम को न विभर्ति केवलम। अरे भाई, राजा के साथ मित्रता इसलिए की जाती है कि हमारे किसी मित्र का, हमारे किसी सगे संबंधी का हमारा कोई काम पड़ जाए तो राजा हमारी मदद करता है। हम उसके प्रिय हैं, हम उसके प्रिय पात्र हैं तो एक ही बात हमारी सुन ली जाती है। दूसरे लोग कहने जाएँगे तो उनकी बात नहीं सुनी जाएगी, लेकिन हमारी बात एक ही बार में सुन ली जाएगी। लोग इसलिए राजा की सेवा करते हैं कि राजा के पास से अपने सगे संबंधी मित्र बंधु बांधव और अपना काम करवा सके। और हमारे जो दुश्मन हैं, हम उनका अपकार करवा सकें, इसलिए राजा से मित्रता की जाती है या इसलिए राजा की सेवा की जाती है। राजा से तो मित्रता कोई सेवक तो क्या करेगा? हाँ, इसलिए राजा की सेवा की जाती है। नृपसंश्रयम इष्यते बुधई, जो समझदार लोग हैं, जो बुद्धिमान लोग हैं, वो इसलिए राजा का आश्रय चाहते हैं कि अपने सगे संबंधियों, बंधु बांधवों का काम योग्य रूप से करवा पाएँ और जो उनके दुश्मन हैं उनको सबक सिखा पाएँ। पेट तो भैया कोई भी भर लेता है, पेट भरने के लिए थोड़ी राजा का आश्रय लिया जाता है, राजा के साथ रहा जाता है। को ना भी भरती केवलम जठरम, खाली पेट तो मतलब कोई भी भर लिया करता है ना। जीवते यस्य जीवंती विप्रा मित्राणि बांधवा सफलम जीवितम तस्य आत्मार्थे को न जीवती। भाई इस संसार में उसी का जीवन वास्तव में जीवन है, यानी इस संसार में वही व्यक्ति जीवित माना जा सकता है या वही व्यक्ति इस संसार में वास्तव में जी रहा है यह कहा जा सकता है, जिसके सहारे से ब्राह्मण, मित्र, बंधु बांधव, उसके सगे संबंधी सभी को लाभ हो। यानी जिसके जीने से किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, किसी को कोई लाभ ही नहीं है, तो उसका जीवन तो बेकार है। सफलम जीवनम तस्य, उसी का जीवन सफल है जिसकी वजह से ब्राह्मण हो, मित्र हो, बंधु बांधव सबको लाभ होता है।
खाली अपने लिए जीने वाले, अरे भैया ऐसे तो गली के कुत्ते से लेकर के, नहीं नहीं नहीं, मैं गलत बोल रहा हूँ। गली का कुत्ता तो अपने लिए सिर्फ़ नहीं जीता है, वो तो सबके लिए जीता है, वो तो सबके काम करता है। मतलब प्राणियों के लिए तो ये उपमा ही नहीं दी जा सकती है कि वो सिर्फ़ अपने लिए जीते हैं। वो तो हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं। बहुत सारी चिड़ियाँ ऐसी हैं कि अगर आप गेहूँ डाल दें, आपके गेहूँ वगैरह में कीड़े हो गए होंगे ना, तो वहाँ बैठ करके आपके गेहूँ के बीच के कीड़े खा जाएँगे, गेहूँ को साफ़ कर देंगे, छत पे अगर आपने डाल दिया तो। यानी अधिकांशतः प्राणी जो हैं, वो जीते जी भी आपके काम होते हैं, मरने के बाद भी उनकी चमड़े से बने हुए लोग पर्स लेते हैं, बूट पहनते हैं, बेल्ट पहनते हैं तरह तरह के। मैंने तो एक बार एक वीडियो ऐसा देखा कि सॉफ्ट लेदर, यानी जो एकदम सॉफ्ट चमड़ा होता है, उसका पर्स वगैरह जो बना करता है या उसके जो बूट वगैरह बने कर, बनते हैं, जो बड़े ही अच्छे लगते हैं, पहनने में बड़े कंफर्टेबल होते हैं, उनको बनाने के लिए किस प्रकार से प्राणियों को मारा जाता है। तब से मैंने तो प्रतिज्ञा कर ली कि मैं न तो चमड़े के बूट पहनूँगा, न चमड़े की बेल्ट पहनूँगा और न चमड़े का पर्स रखूँगा। मैं चमड़े की कोई चीज़ प्रयोग में ही नहीं लाऊँगा। मैंने तो इस बात का प्रण कर लिया। अब मैं बूट भी कैनवास के, जो रबर के या कपड़े के होते हैं, वही पहनता हूँ। बेल्ट भी देखता हूँ कि रैगजीन की बनी हुई हो, पर्स रैगजीन का बना हुआ। अरे कम चलेगा, कम अच्छा लगेगा, स्टेटस सिंबल नहीं होगा, हमारा स्टेटस अच्छा नहीं दिखेगा, चलेगा, लेकिन कम से कम मेरी वजह से मैं एक ऐसा ग्राहक ना बनूं कि जिसकी वजह से किसी एक प्राणी को इस प्रकार से, यानी जो प्राणी मर जाते हैं उसके शरीर की खाल जो है वो इतनी टाइट हो जाती है कि वो लेदर शुष्क हो जाता है। उससे इस प्रकार के न तो जूते बन सकते हैं, ना उससे इस प्रकार का पर्स बन सकता है, ना ही ऐसा बेल्ट बन सकता है। इसके लिए तो स्पेशली जीते हुए प्राणी को इतना मारा जाता है कि उसके शरीर की खाल उधेड़ जाए और उस चमड़ी को निकाल लिया जाता है जीते जी उनके शरीर पे से, और फिर उसमें से ये सारी चीजें बनती हैं। आप कल्पना कीजिए कि जिन दृश्यों को हमने नहीं देखा है और हम जिन चीजों का प्रयोग कर रहे हैं, हम जिन चीजों का मार्केट बन रहे हैं, उससे कितने जीवों को कितने प्रकार की परेशानी होती है। चलिए, हम हितोपदेश पढ़ रहे हैं, यहाँ पे ये बात तो नहीं है, लेकिन जो सिर्फ अपने लिए जीते हैं, अपने शौक मौज के लिए जीते हैं, जो सिर्फ अपने आनंद के लिए जीते हैं, या जो सिर्फ मुझे कहाँ से कैसे कितना धन, कितनी संपत्ति, कितना लाभ होगा, उनके जीवन को यहाँ कोई जीवन नहीं कहा गया है। जीवन तो उसी का जीवन है जिसके जिंदा रहते ब्राह्मण, मित्र, बंधु बांधव सभी का जीवन सफल हो जाए।
यस्मिन जीवति जीवंती बहवा सतु जीवती। कापोपि कीमना कुरुते चंचुआ सोदर पूर्णम। अरे भाई, जीवन तो उसी का जीवन है कि जिसके सहारे बहुत सारे लोग जिया करते हैं। अगर आप जी रहे हैं और आपके सहारे से, से बहुत सारे लोगों का भरण पोषण हो रहा है, आप उसका निमित्त बन रहे हैं, तो आपका जीवन सफल है। बाकी तो कौवा भी उसके पास अपनी एक ही चोंच है, उस चोंच से अपना पेट तो भर ही लिया करता है। तो अगर सिर्फ आप अपने उदर पूरण के लिए काम करते हैं, सिर्फ अपने लिए, अपने स्वार्थ के लिए जीते हैं, श्रीमद् भगवद गीता में यही तो कहा गया है कि जब व्यक्ति अपने लिए कुछ करता है तो वो पाप है, और जब वो समाज के लिए करता है तो वो यज्ञ है। अगर हम सिर्फ अपने लिए जी रहे हैं तो हमसे बड़ा पापी इस दुनिया में कोई नहीं है। और अगर हम कोई भी काम करने से पहले यह सोचते हैं कि इसमें समाज का कितना हित है, तो हमसे बड़ा कोई श्रेष्ठ यज्ञ कर्म धर्म करने वाला नहीं। ध्यान रखिएगा। चलिए इसके आगे दमनक करटक को यह समझा ही रहा है कि खाली हम खाने के लिए थोड़ी राजा की सेवा करते हैं। सेवक कैसे कैसे सेवक होते हैं, अब उसकी चर्चा शुरू करते हैं। पंचभिर्याति दासत्वम पुराण ही कोपि मानवः कोपि लक्षै कृति कोपि लक्षैरपि न लभ्यते। भाई सेवक सभी प्रकार के होते हैं। कोई सेवक ऐसा होता है जो पाँच पुराण में दास बन जाता है, कोई ऐसा होता है जो लाख पुराण देने के बाद दासत्व स्वीकार करता है, और भैया कोई तो ऐसा होता है जो लाखों मिले फिर भी दासत्व स्वीकार नहीं करता है। अब यहाँ पुराण शब्द का अर्थ थोड़ा समझ लें, क्योंकि यहाँ पुराण शब्द का जो प्रयोग किया गया है, आजकल तो रुपए चलते हैं, लेकिन पहले जब ये सिक्के नहीं थे तो उस समय कौड़ी का प्रयोग इसके लिए हुआ करता था। तो 80 कौड़ी का एक पुराण माना जाता था। अब आप समझ लीजिए, उसके बाद पैसा चला तो उसमें आना, आठ आना, बारह आना, सोलह आना, वो सब कुछ चला। आजकल तो आना, पाई ये सब तो खत्म हो गया, क्योंकि अब इनसे कुछ होता ही नहीं है। अब तो रुपया भी, यानी एक आध रुपया किसी के पास हो तो व्यक्ति ये सोचता है कि इसमें तो कुछ होने ही वाला नहीं है। आज की भाषा में अगर इसी श्लोक को समझना हो तो हम ये कह सकते हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो भैया थोड़े से रुपए में सेवा करने को तैयार हो जाते हैं। कोई ऐसे होते हैं लाखों का खर्च होता है तब वो काम करने को तैयार होते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि लाखों खर्च करके भी उनको खरीदा नहीं जा सकता है, उनको दास नहीं बनाया जा सकता है, वो सेवा करने के लिए तैयार नहीं होते हैं।
मनुष्य जातौ तुल्यायाम भृत्यत्वम अतिगर्हितम। प्रथमो यो न तत्रापि स किम जीवत सुगणित। देखिए, मनुष्य होकर के भी अगर किसी की सेवा करना पड़े, गधा है, उसके पास ऑप्शन नहीं है, घोड़ा है, मुँह में लगाम लगा दी गई है, उसके पास ऑप्शन नहीं है। लेकिन जो मनुष्य है, वो तो स्वतंत्र रह सकता है, उसके पास बुद्धि भी है, हाथ भी हैं, पैर भी हैं, लेकिन अगर करने की इच्छा नहीं है तो ही दासत्व होगा। तो मनुष्य जाति जो है उसके लिए सेवक का कर्म करना गर्हित है, और वो भी तुल्यायाम जातो, अपने बराबर के लोगों में अगर सेवक बन के रहना हो तो ये तो बहुत ही दुखदायक है और निंदास्पद है। आप देखिएगा, लोग बाग अमेरिका, कनाडा, यहाँ वहाँ जगह जगह पे भागते फिरते हैं, कहीं गल्फ कंट्रीज में जाएँगे, किस लिए जाते हैं? कुछ भी कर लेंगे, पेट्रोल पंप पे खड़े होकर पेट्रोल भर लेंगे, कोई भी काम कर लेंगे। ऐसे ही उत्तर प्रदेश, बिहार से गुजरात में लोग आते हैं, यानी पश्चिम की तरफ की दौड़ ये चलती रहती है। वही काम अपने गाँव में, अपने घर में करने में बड़ा ही ग्लानि महसूस होती है। लेकिन जब परदेश में पहुँच जाते हैं, दूसरे देश में पहुँच जाते हैं, जहाँ आपको आप जैसे ही लोग पहचानते हैं और लोग नहीं पहचानते हैं, अपने जाति वर्ग के लोग नहीं पहचानते हैं, तो फिर व्यक्ति सब्जी भी बेच लेगा, फिर व्यक्ति कुछ भी कर लेगा, कहीं भी नौकरी कर लेगा, किसी भी प्रकार के काम कर लेगा, झाड़ू पोछा भी कर लेगा, और वहाँ उसको ऐसा नहीं लगता कि वो गलत कर रहा है। इसका कारण सिर्फ एक ही है जो यहाँ पे कहा गया है कि आप जहाँ रहते हैं अपने बंधु बांधवों के बीच में, अपने ज्ञाति बांधवों के बीच में, अपने जाति बंधुओं के बीच में अगर आप सेवा का कर्म करते हैं तो गर्हितम, तो ये निंदास्पद है, क्योंकि वहाँ पे आपका अपमान होना, आपकी अवमानना होना बड़ा स्वाभाविक है। प्रथमो यो न तत्रापि साकिम जीवित सुगणित, और अगर आप ऐसा कर भी रहे हैं ना, तो वहाँ पे आप उसके मुखिया बने हो, तब तो चल जाएगा। यानी सब लोग काम कर रहे हैं, आप सबके लीडर हैं, आप सबका सुपरविजन कर रहे हैं, तो तो ठीक है। लेकिन आप अगर सुपरवाइजर की जगह वर्कर हो गए तो फिर अगर आप इसको ज़िंदा कहते हैं कि वो व्यक्ति जीवित है तो फिर मरा हुआ किसको कहेंगे? यानी ऐसे व्यक्ति को हम जीवित मान ही नहीं सकते हैं, उसने अपनी अंतरात्मा तक को मार दिया उसने सब कुछ खत्म कर दिया, तभी वो व्यक्ति इस प्रकार से काम कर सकता है, नहीं तो अपने ज्ञाति बांधवों के बीच में कभी भी कोई व्यक्ति सेवक बन के सेवा का काम नहीं कर सकता है। वाजिवारण लोहा नाम काष्ठ पाषाण वाससाम, नारी पुरुष तोया नाम अंतरम महदंतरम। भैया वैसे तो घोड़ा घोड़ा है, हाथी हाथी है, लोहा लोहा है, काष्ठ काष्ठ है, पत्थर पत्थर है, वस्त्र वस्त्र है, स्त्री स्त्री है, पुरुष पुरुष है और जल जल है। लेकिन इन सब में बड़ा अंतर होता है। जो चेतक के वंशी घोड़े हैं ना, आज भी नस्ल पे घोड़ा, उत्तम नस्ल का घोड़ा है, उसकी कीमत आज भी लाखों करोड़ों में है। और जो घोड़ा ऐसे ही है तो फिर तो वो ऐसे ही है। है वो भी घोड़ा और वो भी घोड़ा, लेकिन एक घोड़ा नस्ल वाला है, चेतक का वंशज है, तो उसके करोड़ों रुपए मिलते हैं, उसकी वैल्यू करोड़ों में होती है। इसी प्रकार से सब हाथी हाथी होते हैं, लेकिन जो वो मद वाला हाथी होता है जिसके मस्तक में मुक्ता रहा करते हैं, वो हाथी विशिष्ट होता है। उस हाथी को पहचानने वाले जानते हैं कि उसकी कीमत क्या है। लोहा वो चमकता है, स्टील, उसको भी लोहा कहा जाता है, और जिसमें जंग लग जाती है वो भी लोहा कहा जाता है। वो भी स्टील है, वो भी स्टील है, दोनों को ही लोहा कहा जाता है, दोनों ही लोहे हैं। लेकिन एक लोहा जब वो सिक्का बन जाता है ना, तो भैया ऐसे चलता है, उससे आप कुछ भी खरीद सकते हो। और एक लोहा अगर ठोकर लग जाए तो आदमी उठा के फेंक देता है, उसको ठोकर मार के निकल जाते हैं। ऐसे ही काष्ठ एक जंगली है और एक साग है, बहुमूल्य है। पत्थर भी एक हीरा होता है और एक पत्थर जो लोग फेंक दिया करते हैं, हाथ में आ जाए। वस्त्र सौ रुपए का भी शर्ट मिल जाएगा और भैया लाखों रुपए का भी शर्ट होता है। तो कपड़ा जो है वो भी इसी प्रकार से। और यही बात स्त्री पुरुष के लिए कही जाती है। एक स्त्री सामान्य रूप से बाजार में भी बिकती हुई मिल जाएगी और एक स्त्री को पाने के लिए आप अपना सारा जीवन लगा देंगे, फिर भी आपको प्राप्त नहीं हो पाएगी। तो ऐसे ही पुरुष की बात है। एक पुरुष ऐसा होता है जो दर दर भटक रहा होता है और जिसको कोई नहीं पूछता है, और एक पुरुष ऐसा होता है जिसके आगे पीछे लाइनें लगा करती हैं, जिसकी सुरक्षा के लिए करोड़ों का बजट होता है।
पानी, आप सभी जानते हैं, जल सर्वत्र उपलब्ध है, पूरा समुद्र जल से भरा हुआ है, लेकिन कुछ पानी ऐसे होते हैं, हमारे यहाँ चंबल के पानी की तासीर कही जाती है कि चंबल का पानी अगर किसी ने पिया है तो वो शेर ही होगा। वो जब भी बात करेगा तो उसमें एक निडरता होगी, उसमें एक अलग प्रकार का वो होगा। तो हर पानी का अपना महत्व होता है। तो भैया, सेवक भी इसी प्रकार से बहुत प्रकार के होते हैं। जैसे इन सब चीजों की क्वालिटियां हैं, ऐसे सेवकों भी की भी क्वालिटियां हुआ करती हैं, उनकी भी कैडर हुआ करते हैं। बहुत श्रेष्ठ सेवक चाहिए तो बहुत बहुत कोशिश करनी पड़ेगी तब मिलेगा। और सामान्य रूप से तो आप नाके पे चले जाइए, जहां पे बहुत सारे मजदूर खड़े होते हैं, किसी भी एक को पकड़ लाइए, मिल जाएगा आपको। धन्यवाद। इससे आगे की चर्चा अगले वीडियो में करेंगे। मैं हूं डॉक्टर hariniwas। हितोपदेश सुन रहे हैं, आनंद लीजिए, अच्छा लगे तो मित्रों के साथ शेयर कीजिए। पुनः पुनः आप सबका धन्यवाद।